Hello traders, welcome to our channel chart with trade. आपके स्क्रीन के सामने ये जो चार्ट ओपन हुआ है, ये ओपन हुआ है फैक्ट का। एंड यहाँ पे जो मैं टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया हूँ वीकली। देखिए जो फर्टिलाइजर सेक्टर है ऑलरेडी आउट परफॉर्म कर रहा है। One by one fertiliser sector का स्टॉक में breakout आ रहा है। अगर आप फैक्ट का चार्ट स्ट्रक्चर देखेंगे तो प्राइस देखिए एक रेंज के अंदर अराउंड 15 मंथ से कंसोलिडेशन कर रहा था। एंड कंसोलिडेशन करने के बाद जो इस रेंज का जो अपर बाउंड्री यहाँ पे बन रहा था 152 के आसपास, उसी अपर लेवल को प्राइस आज एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ breakout दिया है। अगर मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा तो देखिए डेली टाइम फ्रेम में जो उसका अपर बाउंड्री को प्राइस यहाँ पे breakout किया है, उसके साथ अगर यहाँ पे मैं volume को ऐड कर दूंगा तो देखिए हाई volume के साथ ये breakout देखने को मिल रहा है। देखिए जिस टाइप का प्राइस स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, हाई प्रोबेबिलिटी की प्राइस यहाँ पे कंटिन्यूएशन मूव दे सकता है। अगर 5 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो प्राइस देखिए डे हाई में जाकर क्लोजिंग हुआ है एंड हाई प्रोबेबिलिटी कि कल यहाँ पे प्राइस गैप अप हो सकता है। लेकिन गैप अप में इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री करना नहीं है, क्योंकि अगर वीकली टाइम फ्रेम में मैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूंगा तो प्राइस यहाँ पे एग्जैक्टली एक resistance के आसपास पहुंच जाएगा। अगर स्टॉक का प्राइस 170, 172 के आसपास आ जाएगा तो अगर कल यहाँ पे इस स्टॉक का प्राइस गैप अप होता है, आपको वहाँ पे लेना नहीं है, आपको वेट करना है प्राइस को पुल बैक का। एंड प्राइस पुल बैक कहाँ तक कर सकता है, 158 के आसपास कर सकता है। मेरा व्यू में इस स्टॉक को ना ये जो कैंडल बना है, इस कैंडल का 50% के आसपास प्राइस को एक बार पुल बैक करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम में एक ट्रेंड लाइन जा रहा है एंड वहां से प्राइस को एक बार सप्लाई आना चाहिए। गैप अप में कल इसको आप मत लीजिएगा, breakout आया है लेकिन आपको नीचे का लेवल मिलेगा। प्रोबेबिलिटी हाई है कि प्राइस एक बार के लिए 158 लेवल को टेस्ट कर सकता है, जो कि आपके लिए बेस्ट लेवल रहेगा एंट्री करने के लिए। अगर है नो डाउट होल्ड करना चाहिए, लेकिन फ्रेश एंट्री करने के लिए आपको वेट करना है। अगर गैप डाउन होता है 158 के आसपास तो वहां पर आप फ्रेश एंट्री कर सकते हैं नो डाउट। एंड आपका स्टॉप लॉस कहां पर रहेगा, बिलो 140, जो यहाँ पे स्विंग लो बना है ना 140 के आसपास आपका स्टॉप लॉस प्लेस करना है। गैप अप में अवॉइड करना है, पुल बैक में ऐड करना है। अगर गैप डाउन होता है 158, 155 के आसपास सबसे बेस्ट लेवल है एंट्री करने के लिए। एंड उसके साथ क्वांटिटी को एंड रिस्क को मैनेज करना सबसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वांटिटी को मैनेज कीजिएगा एंड रिस्क को मैनेज कीजिएगा। आई होप आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you for watching.